हेलो दोस्तों, welcome back to Free Circuit Lab. आज हम buck converter के बारे में जानेंगे एकदम डिटेल में। यहाँ पर जो ये प्रीसेट लगा हुआ था, इसको खोल के अगर हम लोग एक वॉल्यूम लगाते हैं तो इस तरह से हम लोग एक वेरिएबल वोल्टेज सप्लाई बना सकते हैं इससे। लेकिन यहाँ पर जो वेरिएबल वोल्टेज है, इसका स्पीड बहुत ज़्यादा है, थोड़ा सा घुमाने से ही वोल्टेज इसका बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये सॉल्व करने के लिए हम लोग थोड़ा सा और ज्ञान लेंगे इसके बारे में। तो मुझे बेसिकली एक फाइव वोल्ट का फिक्स्ड वोल्टेज चाहिए, तो मैं नहीं चाहता हूँ कि एक वेरिएबल रजिस्टर को यहाँ पर घुमा के ग्लू दे के फिक्स्ड वोल्टेज बनाया जाए। मैं चाहता हूँ कि कोई फिक्स्ड रजिस्टर इसमें लगा दूँ ताकि किसी भी हालत पे ये वोल्टेज हमारा चेंज ना हो। तो मैं एक्चुअली एक एलईडी टीवी रिपेयरिंग कर रहा था, वहाँ पर फाइव वोल्ट मिसिंग था, तो मैं फाइव वोल्ट देने के लिए इस मॉड्यूल को यूज करूँगा। तो मुझे चाहिए फाइव वोल्ट। तो मेरे दिमाग में जस्ट एक याद आया कि भाई एक बार एक किलो ओम रजिस्टर लगा के देखते हैं। फिर मैंने लगाया एक किलो ओम। अब देखिए मैजिकली ये 4.97 वोल्ट दे रहा है, जो कि बिल्कुल परफेक्ट है हमारा फाइव वोल्ट के लिए। तो चलो वीडियो ख़त्म, बाय बाय। बट नहीं, हम लोग इससे अंदर जाएंगे। यहाँ पर देखिए 4.9 वोल्ट जो आउटपुट वोल्टेज बना, और रजिस्टर की दूसरा साइड में देखिए 1.243 वोल्ट बन रहा है। ये क्या है भाई? और ये सेम वोल्टेज जा रहा है पिन फोर में। और भाई यही है वो फीडबैक वोल्टेज जिसको हमें चेंज करना चाहिए इसका वोल्टेज चेंज करने के लिए। चलिए देखते हैं डिटेल में। तो भैया चलिए फीडबैक हैकिंग के लिए हम लोग L M two five nine six I C का डाटा शीट देखेंगे। यही सेम आई सी हमारा कन्वर्टर में लगा हुआ है। तो यहाँ पर इसका एक एग्जाम्पल सर्किट है। ये आई सी दो वेरिएंट में आता है, दो या उससे ज़्यादा भी हो सकता है। ये है फिक्स्ड वेरिएंट फाइव वोल्ट का। इसका फीडबैक पिन से कोई भी रेजिस्टेंस अंदर में नहीं लगता। जैसे हमारा इस मॉड्यूल में वेरिएबल रेजिस्टेंस है, लेकिन यहाँ पर कोई रेजिस्टेंस नहीं लगेगा। जो भी चाहिए वो सब अंदर में किया हुआ है इसका आईसी का, तो इसीलिए ये फिक्स्ड वर्जन है। और मेरा वाला है वेरिएबल वर्जन। एनीवे तो इनका वर्किंग लगभग सेम है। जस्ट यहाँ पर इनपुट 12 वोल्ट आया, 12 वोल्ट या कोई भी वोल्टेज आ सकती है। और उसके बाद यहाँ पर जो है एक ऑन ऑफ पिन है, पाँच नंबर पिन। इस पिन को ग्राउंड करेंगे तो ये आईसी ऑपरेशन स्टार्ट करेगी, इसको हाई कर देंगे तो ऑपरेशन बंद कर देगी। तो इससे आप लोग किसी लो वोल्टेज प्रोटेक्शन सर्किट बना सकते हैं। जैसे कोई 12 वोल्ट बैटरी से आप लोग इसको चला रहे हैं, आप नहीं चाहते कि 12 वोल्ट से अगर बैटरी डिस्चार्ज हो जाए, जैसे 10.5 वोल्ट आ गया, उसके बाद और डिस्चार्ज नहीं करना चाहते हैं कि बैटरी की सेफ्टी के लिए, तो यहाँ पर ऐसा कुछ वोल्टेज डिवाइडर लगाना होगा ताकि इस पॉइंट की वोल्टेज एक थ्रेशोल्ड के नीचे चला जाए। जब यहाँ पर आपका बैटरी का वोल्टेज 10.5 वोल्ट से कम आ गया, तब ये इसका ऑपरेशन बंद कर देगी। वो डाटा शीट में ही कहीं लिखा हुआ है, आप पढ़ लेना देख के। एनीवे तो चलिए देखेंगे एक बार। आ, कहाँ है कहाँ है, ऑन ऑफ, ये देखिए यहाँ पर जो थ्रेशोल्ड है ये देखिए 1.3 वोल्ट का थ्रेशोल्ड है। तो अगर आप ऐसा कुछ voltage regulator sorry voltage divider बना देते हैं, जैसे कि 10.5 वोल्ट से कम आने से ही इस पॉइंट में 1.3 वोल्ट से कम आ जाए तो ये लो बैटरी होने पे ये खुद को बंद कर देगा। एनीवे, तो ये हमारा सब्जेक्ट नहीं था। तो चलिए, हमारा इंटरेस्टिंग पॉइंट ये नहीं था, हमारा इंटरेस्ट की पॉइंट था दूसरा डायग्राम, और वो है ये। देखिए यहाँ पर आपका 1.235 वोल्ट का एक रेफरेंस है। ये रेफरेंस आपका एक ऑप एम्प में है और यहाँ पर फीडबैक आ रही है, वो ऑप एम्प का दूसरा टर्मिनल में जा रही है। जैसे ही फीडबैक पॉइंट में वोल्टेज कुछ ऐसा आएगा ताकि इस पॉइंट की वोल्टेज इस वोल्टेज से मतलब पार हो जाए, तभी स्विचिंग बंद हो जाएगा, और इस वोल्टेज से इस वोल्टेज कम हो जाए तो स्विचिंग आपका वापस स्टार्ट हो जाएगा। तो ये 5 वोल्ट का फिक्स्ड वर्जन है, इसलिए इसके अंदर ही देखिए 2.5 किलो ओम और R2 कुछ दिया हुआ है। यहाँ पर देखिए 3.3 वोल्ट का वेरिएशन के लिए आपका R2 होगा 4.2 किलो ओम। यहाँ पर 5 वोल्ट का जो वेरिएंट है ये सेम आईसी का 5 वोल्ट का वेरिएंट में R2 रहेगा 7.6 ओम। एडजस्टेबल वेरिएंट जो मैं यूज कर रहा हूँ इस वीडियो में वो होगा 0 ओम, ये R2 मतलब ये शॉर्ट रहेगा, और एडजस्टेबल वर्जन में R1 रहेगा ओपन, मतलब ये वाला रजिस्टर नहीं लगेगा। तो इसका सीधी सी माने ये है कि मेरा जो एडजस्टेबल वर्जन है वो ये माइनस पॉइंट डायरेक्टली इस पॉइंट में निकाला हुआ है, ये दोनों रजिस्टर अंदर में नहीं है। तो ये पीसीबी में बाहर में कहीं है, तो वो कहाँ पर है ये देखिए, यहाँ पर एक वेरिएबल रजिस्टर लगता है, ये दोनों पॉइंट सेम पॉइंट है, तो आप इन दोनों के बीच भी वेरिएबल रजिस्टर लगा सकते हैं या फिर यहाँ से यहाँ तक भी वेरिएबल रजिस्टर लगा सकते हैं। बेसिकली ये दोनों पॉइंट सेम है। तो यहाँ पर ये रह गया आर वन और are to कहाँ पर है, are to है ये वाला छोटा सा, ये 330 ओम का है, 331 कोड है, 33 के बाद एक जीरो लगेगी, मतलब 330 ओम। तो यहाँ पर कनेक्शन कैसे किया गया है, जो आउटपुट की कैपेसिटर है, आउटपुट वोल्टेज जो बन रहा है वो यहाँ पर आया है, उसके बाद ये वेरिएबल रजिस्टर के अंदर से गया यहाँ पर, उसके बाद ये इसके साथ जुड़ा है और ये है ग्राउंड। तो ये आर वन रहेगा, ये are to रहेगा ये, तो नीचे में ग्राउंड है, बीच में ये जुड़ा हुआ है, और ये जो जहाँ पर ये दोनों जुड़ा उसी पॉइंट से ये पिन फोर में वोल्टेज जा रही है जो फीडबैक है। तो बेसिकली इस फीडबैक को हैक करने के लिए हमारा 1.235 वोल्ट इस पॉइंट में बनना चाहिए जहाँ पर ये दोनों चीज़ कनेक्ट हो रहा है, दोनों रजिस्टर जो पिन फोर में जा रहे हैं, मतलब पिन फोर में 1.235 वोल्ट बनना चाहिए, तभी हमारा फीडबैक हैक हो जाएगा। तो इसलिए मैंने एक कैलकुलेटर वेबसाइट ढूंढ लिया, इसका लिंक तो दे दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में। तो इस कैलकुलेटर साइट में पहले रिलोड कर लेते हैं।
यहाँ पर देखिए जो रेफरेंस वोल्टेज है ये हमें 1.235 देना पड़ेगा पहले। रेफरेंस वोल्टेज जो हमारा आईसी का है, ये एक जनरल कैलकुलेशन ऑफर कर रहा है। कोई भी आईसी में इस तरह का कैलकुलेशन जो होता है, इस तरह का रेगुलेशन, उसमें ये काम करेगा। तो इस तरीके से आर वन are to हमारा सर्किट में भी है, इसीलिए मैं इसको यूज कर रहा हूँ। यहाँ पर आर वन मेरा था कितना, वन किलो ओम, मतलब वन दूंगा यहाँ पर, किलो ओम तो है ही पहले से। Are to था तीन सौ तीस ओम, जो रजिस्टर फिक्स्ड है, छोटा वाला एस एम डी। तो आउटपुट वोल्टेज कितना होगा यहाँ पर कैलकुलेट दबाएंगे तो देखिए, सॉरी ये ऐसा क्यों हो रहा है, ओह सॉरी, यहाँ पर किलो ओम था तो थ्री थर्टी हो नहीं होगा, zero point three three zero होगा, तभी थ्री थर्टी ओम होगा, किलो ओम पहले से, इसलिए। तो एक बार फिर से कैलकुलेट करते तो देखिए four point nine seven seven voltage, जो कि एग्जैक्टली हमारा आ रहा था। तो इस तरीके से आप लोग वोल्टेज कैलकुलेशन कर पाएंगे। मानिए कि आपको ट्वेल्व वोल्ट चाहिए, नीचे वाला रेजिस्टेंस जीरो पॉइंट थ्री थ्री है जो आपका पीसीबी में है, तो उसको हम चेंज नहीं करेंगे। तो यहाँ पर कौन सा कैलकुलेट दबाए, जिसका वैल्यू चाहते हैं वो कैलकुलेट दबाएंगे। तो हम इसका वैल्यू चाहते हैं कि कितना लगाने से हमारा बारह वोल्ट आएगा, दबाया। अब देखिए two point eight seven kilo ohm लगाने से ही बारह वोल्ट आपका आने लगेगा। तो इस तरीके से आप लोग इस कैलकुलेटर की मदद से आपका डिजायर्ड वोल्टेज यहाँ पर चूज कर सकते हैं। मानिए कि आप लोग एक जीरो टू बारह वोल्ट का पावर सप्लाई बनाना चाहते हैं, बारह से ना जाए वोल्टेज, तो आपको थ्री के का पॉट लगाना पड़ेगा। सॉरी, और एक्चुअली ये जीरो नहीं होगा, ये इसका मिनिमम वोल्टेज होगा one point two three five volt. जो आप buck converter को सबसे लोएस्ट सेटिंग में भी रखेंगे तब भी ये इतना वोल्टेज इसको पैदा करना चाहिए, तभी जाके फीडबैक काम करेगा। मतलब इसका आउटपुट वोल्टेज कभी भी जीरो नहीं हो सकता, 1.235 वोल्ट होगा मिनिमम। तो चलिए सेम चीज़ एवरी सर्किट सिमुलेटर ऐप से बनाया जाए। ये ऐप का नाम है एवरी सर्किट। आप लोग बहुत कमेंट करते हैं कि ऐप का नाम बताओ, और इसका ट्यूटोरियल भी ऊपर में है। तो भैया यहाँ पर एक करंट सोर्स और दो रजिस्टर ले लिया। करंट सोर्स क्यों लिया थोड़ी देर में पता चलेगा। यहाँ पर करंट सोर्स को मैंने ऐसे कनेक्ट किया दोनों साइड में, और दो रजिस्टर के बीच में यहाँ पर 1.25 वोल्ट बनेगी, जो उसका फीडबैक रजिस्टर का जो रेफरेंस वोल्टेज है। अब देखिए करंट सोर्स को मैं 3.8 मिली एम्पियर कर दूंगा और नीचे वाला रजिस्टर को 0.33 किलो ओम यानी 330 ओम कर दूंगा। तब जाके क्या होगा, करंट सोर्स हमेशा 330 किलो ओम के अंदर 3.8 मिली एम्पियर पुश करता रहेगा और यहाँ पर मिडिल पॉइंट में 1.24 सॉरी 1.25 वोल्ट बनता रहेगा। और ऊपर का रेजिस्टेंस को अगर हम चेंज करेंगे तो यहाँ पर बीच वाला वोल्टेज चेंज नहीं होगा, क्योंकि ये करंट सोर्स है। ये वोल्टेज सोर्स होता तो बीच वाला वोल्टेज चेंज हो जाता, लेकिन ये क्योंकि करंट सोर्स है तो इसलिए ये खुद का वोल्टेज को चेंज कर देता है ताकि उस पॉइंट में वोल्टेज कांस्टेंट रहे। तो यही चाहिए था हमें, इसीलिए करंट सोर्स यूज किया। तो देखिए इस सिमुलेटर में ऐसे हम लोग ऊपर का रेजिस्टेंस को वेरी करके आउटपुट को निकाल सकते हैं, कैसा आउटपुट हमारा जनरेट होगा। तो यहाँ पर देखिए मैं इसको चेंज कर रहा हूँ, आउटपुट भी हमारा चेंज हो रहा है। बिल्कुल ऐसा ही होता है वेरिएबल केस में। ओके, तो यहाँ पर देखिए मैं फिक्स्ड वन किलो ओम लगाया तो यहाँ पर बन रहा है फाइव वोल्ट देखिए। और मैं अगर फिक्स्ड टू किलो ओम लगाता हूँ इसमें तो यहाँ पर वोल्टेज बन जाती है eight point eight five volt. अब यहाँ पर अगर फिक्स्ड थ्री किलो ओम लगाया जाए तो यहाँ पर वोल्टेज बन जाएगी ट्वेल्व पॉइंट सेवन वोल्ट। जो भी होगा केस यहाँ पर 1.25 वोल्ट बीच में लाने के लिए। यहाँ पर 5 किलो ओम ले रहा हूँ तो 20 वोल्ट बन रहा है और 10 किलो ओम में 40 वोल्ट के आसपास बन रहा है। तो यहाँ पर ये कुछ भी करेगा बीच में इस पॉइंट में 1.25 वोल्ट जो पिन फोर में जा रही है वो रखने के लिए, मेंटेन करने के लिए। तो भैया ये वीडियो कैसा लगा कौन से बताए। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ डेप्थ में सीखने को मिला है। अगर ऐसा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में फ्रेश एंड न्यू आइडिया।